सऊदी अरब से 60000 रियाल हम इंडिया को लेकर जा सकते हैं क्या? 60000 रियाल तक का तो सुना है, आपको कितना ले जाना है? तो भाई <laughs> एक वीडियो पे ये कमेंट आया है। पहले तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में आप लोगों को यही बताऊंगा कि आप सऊदी अरब से कितना करेंसी नोट्स इंडिया को लेकर जा सकते हैं, चाहे वो इंडियन करेंसी में हो या फिर यूएस डॉलर में हो या फिर सऊदी रियाल में हो, ठीक है ना। अगर आप उसे ज़्यादा ले जाएंगे, कितने से ज़्यादा ले जाएंगे, तो आपको कस्टम ड्यूटी क्लियरेंस करना पड़ेगा। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, वीडियो पूरा एंड तक देखो। पहले तो ये सवाल मैं पढ़ लेता हूँ, ठीक है ना। तो भैया मैं ऐसे ही वीडियो देख रहा था गोल्ड के बारे में, तो एक भाई साहब ने सऊदी से इंडिया ज्वेलरी कितना ग्राम अलाउ है जेंट्स के लिए, इस पे मैंने वीडियो बनाया है, चैनल पे पड़ा हुआ है, आप लोग जा करके देख सकते हैं। तो एक भाई साहब ने जवाब बड़े प्यार से दिया कि साठ हज़ार रियाल सऊदी, साठ हज़ार सऊदी रियाल तक की तो सुना है, आपको कितना गोल्ड लेकर जाना है। तो ये गोल्ड की बात हो रही है और यहाँ भाई साहब ने 60000 रियाल दे दिया है। भाई साहब ये 60000 रियाल का मसला ख़त्म हो गया। देखिए सऊदी अरब से दुबई जा रहे हो तो 60000 रियाल ले जा सकते हो, सऊदी सिटीजन्स के लिए हो सकता है, ठीक है ना। या फिर आप आ रहे हो सऊदी अरब में तो 60000 रियाल तक आप ला सकते हो, लेकिन उसके लिए भी हो सकता है आपको क्लियरेंस करना पड़ेगा कि आप इतना पैसा क्या करोगे, क्यों ला रहे हो, आपको प्रूफ बताना पड़ेगा कि आप इतना पैसा लेकर क्यों आ रहे हो। देखो जहां तक डोमेस्टिक वर्कर्स की बात है, ज़्यादातर सवाल तो यही डोमेस्टिक वर्कर्स करते हैं जो कि छोटी छोटी सैलरी में काम करते हैं, जो लोगों के सपने होते हैं कि भाई हम सऊदी अरब से थोड़ा सा सोना ले जाए हमारी बेटी के लिए, हमारी बहन के लिए, हमारी माँ के लिए, हमारी दादी के लिए, नानी के लिए सोना लेकर जाए, जाके जो है उनको पिनाए, उनको दे, ठीक है। ये डोमेस्टिक वर्कर में जो लोग होते हैं, छोटी मोटी सैलरी जिसकी दो हज़ार पच्चीस सौ रियाल सैलरी होती है, वो लोग ये सोचते हैं क्योंकि साल दो साल चार साल काम करके जो जाते हैं वो लोग सोना ले जाने का सोचते हैं। तो यही लोग सवाल करते हैं। जब सवाल करते हैं ना तो भैया सोच समझ के जवाब देना चाहिए, क्योंकि बंदा जब जा रहा है इंडिया, सऊदी अरब से अगर वो इंडिया जा रहा है तो वो अगर हद से ज़्यादा सोना लेकर चला जाता है, उसकी किस्मत है भाई, अगर निकल गया तो निकल गया, नहीं पकड़ा गया तो फिर उसको जितना अलाउ है उतना निकाल के फिर बाकी का जितना ज़्यादा रहता है उसको कस्टम ड्यूटी पे करना ही पड़ेगा, वरना वो गवर्नमेंट को चला जाएगा, इंडियन गवर्नमेंट को चला जाएगा, सही है ना। तो जवाब तरीके से देना चाहिए, पता करके देना चाहिए। अब भाई साहब ने बता दिया 60000 रियाल तक का ले जा सकते हो, तो 60000 रियाल इंडिया का कितना होता है आप लोग बताइए, इंडिया का कितना होता है? ये बेतुक का जवाब है, ये कोई ये कोई जवाब का लिमिट ही नहीं है। तो भाई लोग मैं आपको बताता हूँ, सऊदी अरब से अगर आप इंडिया जा रहे हो, सऊदी अरब से सिर्फ, ठीक है ना, मैं दुबई की बात नहीं कर रहा, कुवैत की नहीं, कतर की नहीं, ना यूएस की नहीं, लेकिन आपको डॉलर्स के बारे में बताऊंगा कि आप कितना डॉलर ले जा सकते हो, ठीक है ना, वो आप लोगों की बेहतरी के लिए कितना ले जा सकते हो। देखिए भाई, अब ये भाई साहब ने जो बोला है 60000 रियाल तक का तो ले जा सकते हो, लेकिन इतना नहीं ले जा सकते। फिर से एक बार बता देता हूँ, मर्द मर्द हजरात के लिए पचास हज़ार रुपीस इंडियन रुपीस तक का सोना ले जा सकते हो, जितना उसमें आता है, ठीक है। और लेडीज़ हाथ के लिए जो है एक लाख रुपीस तक का सोना बताया गया है, उससे थोड़ा बहुत ज़्यादा आप ले जा सकते हो। और ले जाते हो, अगर निकल जाते हो बाहर तो अच्छी बात है, लेकिन इसमें गोल्ड बार्स पे अलग मसला है, ज्वेलरी पे अलग मसला है, कॉइन्स पे अलग मसला है, ठीक है ना। वो आप वीडियो देखिए, समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है भाई साहब। ये भाई साहब का जवाब इंशाल्लाह मैं दे रहा हूँ, लेकिन पता नहीं इन तक पहुँचेगा कि नहीं पहुँचेगा। आप लोग शेयर करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे तो हो सकता है रिकमेंडेशन में जाके सब लोगों तक पहुँचे। तो चलिए मेन मुद्दे मुद्दे पे चलते हैं भाई। सऊदी अरब से आप कितना जो है अमाउंट ले जा सकते हो, यानी कैश में कितना ले जा सकते हो। देखिए यहाँ पर तो बताया गया है कि आप सऊदी अरब से अट्ठारह हज़ार रियाल कैश ले जा सकते हो, और इंडिया यूएसडी में बताया, यानी यूएस डॉलर में पाँच हज़ार डॉलर तक कैश ले जा सकते हो, लेकिन इस पर भी आपको क्लियर करना पड़ेगा। तो भाई आपको सिंपल सीधी सी बात बता दूं, वैसे इंडियन गवर्नमेंट ने अलाउ किया है, अगर आप इंडियन करेंसी ले जा रहे हो, इंडियन नोट्स गांधी जी को अगर ले जा रहे हो तो पच्चीस हज़ार रुपीस, पच्चीस हज़ार इंडियन रुपीस कैश आप ले जा सकते हो इंडियन सिटीजन्स के लिए, ये है, ठीक है। अगर आप दूसरी कंट्री की कोई करेंसी ले जा रहे हो, जैसा कि यूएस डॉलर है या सऊदी रियाल है, तो देखिए आपको तकलीफ ना हो इसलिए मैं लिमिट्स में बता रहा हूँ। अगर आप उससे ज़्यादा ले जाना चाहते हो तो ले जा सकते हो, उसके बाद अगर हो सकता है आपको क्लियर करना पड़ेगा तो पड़ेगा, नहीं तो नहीं पड़ेगा। तो भैया सिंपल सी बात है, ठीक है। अगर आप यूएस डॉलर अगर इंडिया को लेकर जा रहे हो करेंसी में, तो बताया गया है कि दो हज़ार दो टू थाउजेंड डॉलर कैश में आप कैरी कर सकते हो इंडिया को, ठीक है। अगर आपके पास यूएस डॉलर में 2000 डॉलर से ज़्यादा अगर होता है तो आपको वो क्लियर करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आपको नब्बे दिन के अंदर अंदर वो आपको बैंक में डिपॉजिट करना पड़ेगा, यानी कि एक्सचेंज करना पड़ेगा वो डॉलर्स को। बाकी के 2000 डॉलर आप रख सकते हो, उसका कोई मसला नहीं है। अगर इंडियन करेंसी है तो रख सकते हो, लेकिन जो डॉलर 2000 डॉलर से अगर ऊपर जाता है तो उसको आपको क्लियर करना पड़ेगा और उसको नब्बे दिन के अंदर अंदर आपको बैंक में डिपॉजिट करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो आप अंदाज़ा लगा लो 2000, देखिए 2000 3000 डॉलर भी आप ले जा सकते हो, क्योंकि आप बताना कि भाई हम वहाँ काम कर रहे हो तो हमारे पास ये डॉलर है तो हम लेके आ लिए साथ में, हमने एक्सचेंज नहीं किया, यहाँ पर एक्सचेंज कर लेंगे एयरपोर्ट पर ही, ठीक है। इस तरह से आप देखिए भाई बंदे को दिमाग होना चाहिए, वो किसी तरह से निकल जाएगा, लेकिन हद से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, लिमिट क्रॉस नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर जगह पैसों का मसला चल रहा है भाई, हर कोई लूटने पे तुला हुआ है, तो आप लोग सोच सकते हैं, ठीक है। तो इससे ज़्यादा मत लेकर के जाओ।
अगर आप सऊदी रियाल ले जाना चाहते हो तो आप कन्वर्ट कर लीजिए 2000 यूएस डॉलर से कितना रियाल बनता है। अब देखिए डोमेस्टिक वर्कर जो है ज़्यादातर ज़्यादातर पाँच हज़ार रियाल से ज़्यादा तो लेकर नहीं जाएंगे, पाँच हज़ार, चार हज़ार, तीन हज़ार रियाल इस तरह से ले जाते हैं। तो देखिए अंदाज़ा लगा लीजिए, यहाँ पर अट्ठारह हज़ार की लिमिट है, अट्ठारह हज़ार रियाल करेंसी आप नोट्स ले जा सकते हो, लेकिन इतना मत ले जाइए। जो भी है आप पहले अमाउंट अपना बैंक को ट्रांसफ़र कर दिए, थोड़ा बहुत आपका चार्जेस लगता है, ठीक है। उसके अलावा आपको एयरपोर्ट में प्रॉब्लम नहीं अगर मांगता है आप लोग तो साथ में तीन से चार हज़ार रियाल रखो और ले जाओ। ये बेस्ट तरीका है आप लोगों के लिए, क्योंकि भाई आपकी सेफ्टी के लिए बता रहा हूँ। कहाँ आप लोग जाके एयरपोर्ट में पहले ही भाई इतना लंबा साल साल काम करके जाते हो और एयरपोर्ट में जा कर के काई को उधर से इधर चक्कर खाने का, सही है कि नहीं आप लोग बताना यार। हाँ, अब मैं चलो आप लोगों से एक सवाल करता हूँ, अगर आप लोग गए हैं सऊदी अरब से तो कितना रियाल आप साथ में लेकर के गए हैं, कितना लेकर के गए हैं आप लोग कमेंट में बताना। अगर आप डॉलर लेकर के गए हैं तो कितना ले गए हैं। देखिए पाँच हज़ार डॉलर जो बताया गया है वो पाँच हज़ार डॉलर जो है फॉरेनर्स के लिए है, जो फॉरेनर फॉरेनर जो बाहर कंट्री से जो लोग आते हैं वो लोगों के लिए। अगर वो लोग उससे ज़्यादा पैसा ले जाते हैं डॉलर में तो उनको क्लियर करना पड़ेगा। बाकी का मैं जितना भी टूरिस्ट वगैरह को देखता हूँ, हज़ार दो हज़ार डॉलर से ज़्यादा साथ में नहीं रखते। बाकी का उनके पास क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड वगैरह होता है, वो उसी से कंटिन्यू करते हैं। तो आपके पास हज़ार से दो हज़ार डॉलर करेंसी में रहना चाहिए। रियाल ले जा रहे हो तो रियाल भी आप देखिए डॉलर में कितना बन रहा है, दो हज़ार डॉलर का कितना रियाल बन रहा है वो देखिए, वो हिसाब से आप ले, ले जा सकते हैं, लेकिन कम ले जाइए। हो सकता है एयरपोर्ट में चोरी हो जावे, हो भी सकता है, गारंटी नहीं है। तीन हज़ार चार हज़ार डॉलर रियाल लेकर के जाओ, ये बेस्ट है आप लोगों के लिए। बाकी का ज्वेलरी का तो मैं आपको बता चुका हूँ भाई पहले ही, ठीक है। उससे ज़्यादा अगर ले जाना है तो आपको क्लियर तो करना ही पड़ेगा, सही है ना। तो उम्मीद करता हूँ भाई ये छोटा सा वीडियो था, क्योंकि देखिए और एक बात आपको बताता हूँ, जो बंदे जब सवाल करते हैं, कोई बंदा सवाल कर रहा है तो उसका जवाब अगर मालूम है तो दीजिए, क्योंकि भाई ये इंटरनेशनल मसला है, एयरपोर्ट्स पे बॉर्डर्स पे मसला होता है ये। अगर कोई बंदा आपकी बात सुन के लेके गया, वो एयरपोर्ट में जाने के बाद अगर फंस गया या पकड़ा गया तो वो जिसका वीडियो देख करके वो लेकर के गया ना, उसकी तो नीचे से लेके ऊपर तक वो वाट लगा देगा। वो मिलेगा तो नहीं, लेकिन मुंह से बोल बोल के बददुआएं देगा कि उसकी बात सुन के मैं ये लेके आया था और मेरे को इतना पैसा भरना पड़ा। तो क्या फ़ायदा, आप इतना ज़्यादा पैसा ले जाओगे, एयरपोर्ट में पकड़ा जाएगा तो वो तो सीधा गवर्नमेंट को चला जाएगा। अगर हद से ज़्यादा अगर आप ले जाते हो तो वो स्मगलिंग के केस में डाल देंगे आपको। स्मगलिंग यानी कि जो पैसा इधर से उधर करते हैं ना, उसमें डाल देंगे, वो केस में डाल देंगे, वायलेशन हो जाएगा, आपके ऊपर केस चलेगा। तो ये सबसे आसान काम आपको बताया मैंने, ठीक है। जो भी बंदा पैसा ले जाना चाहता है कैश में, रियाल ले जा रहे हो तीन हज़ार चार हज़ार रियाल ले जाओ साथ में, बहुत है। डॉलर ले जा रहे हो दो हज़ार डॉलर तक ही ले जाओ, उससे ज़्यादा मत ले जाओ कैश में। अगर इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करके ले जा रहे हो, चाहे एक्सचेंज करके ले जा रहे हो, तो पच्चीस हज़ार इंडियन रुपीस तक ही कैश में ले जाओ। बाकी का मारो इधर से यार, बैंक, बैंक में भेजो। अगर आप बैंक से भेजना चाहते हैं तो मोबाइल पे बेस्ट एप्लीकेशन है आप लोगों के लिए। मैं यहाँ पर कोड्स दे रहा हूँ। अगर ये इंटरनेशनल ट्रांसफ़र अगर आप पहली बार कर रहे हो मोबाइल पे एप्लीकेशन से, तो ये जो कोड है मेरा, जैसे आप मोबाइल पे एप्लीकेशन डाउनलोड कर लोगे, रजिस्टर कर लोगे, इंटरनेशनल ट्रांसफ़र के लिए जब जाते हो आप, डिपॉजिट करने के बाद इंटरनेशनल ट्रांसफ़र करने के लिए जब जाते हो, तो वहाँ पर आपको प्रोमो कोड करके पूछता है। तो वो प्रोमो कोड की जगह ये कोड आप जो देख रहे हो इसको वहाँ पर पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। और आपको पैंतीस रियाल मिलेगा फर्स्ट टाइम, पैंतीस रियाल कैशबैक आपको मिलेगा मेरी तरफ से, और आपके ज़रिए मेरे को सिर्फ दस रियाल मिलेगा, ठीक है। अगर आप पहली बार मोबाइल पे एप्लीकेशन से ट्रांसफ़र कर रहे हो तो बेस्ट है, पैंतीस रियाल कमा सकते हो, एक बार ट्रांसफ़र करो, बहुत अच्छा है भाई, ठीक है ना। तो चलिए जज़ाकल्लाह, वीडियो को लाइक करिए, आगे शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मा सलाम, अल्लाह हाफिज़।